राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ बथुआ की साग की एक और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी। तो बथुआ की साग बनाएंगे चना दाल के साथ। आप इसे सब्जी की तरह भी खा सकते हैं, दाल की तरह भी खा सकते हैं, मतलब चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा आसान रेसिपी है। एक बार इसे प्लीज़ ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बथुआ की साग को अच्छे से साफ़ करके ले लिए हैं। मोटा वाला जो डंठल होता है ना वो नहीं लिए, सिर्फ पत्ते लिए हैं और इसे हम कट नहीं करेंगे, ऐसे ही धो के अच्छे से साफ़ करके ले लीजिएगा। साथ में यहाँ पे आधा कप चना की दाल है, इसे फुला के ले लीजिएगा। तो आधे घंटे पहले हम डाल दिए थे चना दाल को धो के पानी में फूलने के लिए। अब इसे हम प्रेशर कुकर में डाल लेंगे दोनों को, साग को और दाल को। साग को ना अच्छे से ज़रूर धो लीजिएगा, बथुआ के साग में मिट्टी बहुत ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पे दाल साग प्रेशर कुकर में रख दिए हैं, साथ में आधा कप पानी डाल दिए हैं, नमक डाल देंगे आधा चम्मच, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। बंद करके प्रेशर कुकर को बस एक सीटी लगाएंगे। अगर आप ज़्यादा उबाल लेंगे ना तो दाल बहुत मैश हो जाएगा। तो सब्जी बना रहे हैं हम, बस एक ही सीटी लगाएंगे। यहाँ पे एक सीटी लगाए हैं, प्रेशर को खुद से निकलने दिए हैं और आप देखेंगे चना का दाल ना बहुत अच्छे से पक चुका है, बस मैश नहीं हुआ है। तो हमें ऐसा ही चाहिए। थोड़ा सा साग को ना आप मिला लीजिएगा साइड करके, देख सकते हैं कैसे हम मिला रहे हैं। तो बस इसे साइड में रख देते हैं। अब मसाला तैयार करेंगे। तो मसाला हम यहाँ पे बना रहे हैं सरसों तेल में। आप जो भी तेल खाते ले लीजिए। दो चम्मच तेल डाले हैं, आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, आधा चम्मच काला सरसों भी डाल दीजिएगा। एक साबुत लाल मिर्ची तोड़ के डाल दिए हैं, सूखा हुआ लाल मिर्ची, दो तीन चुटकी के करीब हींग डाल दिए हैं। अब इसमें लहसुन की कलियां आठ से दस, पतला पतला था तो ज़्यादा ले लिए हैं हम, छिलके सीधे डाल दिए हैं, कट नहीं किए हैं। साथ में यहाँ पे तीन हरी मिर्ची और एक मीडियम साइज़ के प्याज महीन चॉप करके डाल दिए हैं। प्याज जब भुन जाएगा तो इसमें सूखे हुए मसाले डाल देंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, टेस्ट के अनुसार नमक डाल दीजिएगा। नमक पहले भी डाले हुए हैं तो ध्यान से डालिएगा। और अब यहाँ पे एक टमाटर लिए हैं, आधा टमाटर को महीन चॉप कर लिए हैं और आधा को ना मोटा मोटा चॉप करके डाल दिए हैं। इसे हल्का सा भून लीजिए, टमाटर को बिल्कुल मैश नहीं करना है, बस थोड़ा सा मसाले से तेल आपको अलग दिखने लगे तो इसमें साग दाल जो बॉयल करके रखे हुए हैं ना वो रख देंगे। तो यहाँ पे मसाला हमारा भुना चुका है, इसमें ये साग और दाल जो बॉयल किए हुए थे वो डाल दिए हैं। थोड़ा सा इसे मिला लीजिए, उसके बाद इसमें पानी डाल देंगे। तो आप अगर ग्रेवी नहीं रखना चाहते हैं तो बिना पानी डाले इसे ढक के दो तीन मिनट पका लीजिए। पर हम यहाँ पे थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिए हैं, आधे कप के करीब। अच्छे से मिला लेंगे, कवर कर देंगे और दो तीन मिनट तक इसे पका लेंगे। तीन चार मिनट भी आप पका सकते हैं, गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये थोड़ा गाढ़ा हो गया है और बस क्या तैयार है। यहाँ पे गरम मसाला का पाउडर ज़रूर डाल दीजिए, आधा चम्मच मिला दीजिए कवर करके।
और फिर गैस बंद कर दीजिएगा। तो यहाँ पे मिला दिए हैं, कवर करने के बाद गैस बंद कर देंगे। थोड़ी देर हम इसे ढके हुए छोड़ देंगे। थोड़ी देर बाद जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा तो हम इसे सर्व कर लेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी बथुआ की साग चना दाल के साथ बनके तैयार है। आप इसके ऊपर थोड़ा सा घी ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट ऐड हो जाएगा। तो एक बार ज़रूर बनाइएगा, बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। रेसिपी अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।